liveindia24 चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आइए सुनते हैं harishankar parsai जी द्वारा लिखित व्यंग रचना मुंडन। किसी देश की संसद में एक दिन बड़ी हलचल मची। हलचल का कारण कोई राजनीतिक समस्या नहीं थी, बल्कि यह था कि एक मंत्री का अचानक मुंडन हो गया था। कल तक उनके सिर पर लंबे लंबे घुंघराले बाल थे, मगर रात में उनका अचानक मुंडन हो गया था। सदस्यों में कानाफूसी हो रही थी कि इन्हें क्या हो गया। अटकलें लगने लगीं। किसी ने कहा शायद सिर में जूं हो गए होंगे। दूसरे ने कहा शायद दिमाग में विचार भरने के लिए बालों का पर्दा अलग कर दिया गया होगा। किसी और ने कहा शायद इनके परिवार में किसी की मौत हो गई हो, पर वे पहले की तरह प्रसन्न लग रहे थे। आखिर एक सदस्य ने पूछा, अध्यक्ष महोदय, क्या मैं जान सकता हूँ कि माननीय मंत्री महोदय के परिवार में क्या किसी की मृत्यु हो गई है? मंत्री ने जवाब दिया, नहीं। सदस्यों ने अटकल लगाई कि कहीं उन लोगों ने ही तो मंत्री का मुंडन नहीं कर दिया जिनके खिलाफ वे बिल पेश करने का इरादा कर रहे थे। एक सदस्य ने पूछा, अध्यक्ष महोदय, क्या माननीय मंत्री को मालूम है कि उनका मुंडन हो गया है? यदि हाँ तो क्या वे बताएंगे कि उनका मुंडन किसने कर दिया? मंत्री ने संजीदगी से जवाब दिया, मैं नहीं कह सकता कि मेरा मुंडन हुआ है या नहीं। कई सदस्य चिल्लाए, हुआ है, सबको दिख रहा है। मंत्री ने कहा, सबको दिखने से कुछ नहीं होता, सरकार को दिखना चाहिए। सरकार इस बात की जांच करेगी कि मेरा मुंडन हुआ है या नहीं। एक सदस्य ने कहा, इसकी जांच अभी हो सकती है, मंत्री महोदय अपना हाथ सिर पर फेर कर देख लें। मंत्री ने जवाब दिया, मैं अपना हाथ सिर पर फेर कर हरगिज नहीं देखूंगा। सरकार इस मामले में जल्दबाजी नहीं करती, मगर मैं वायदा करता हूं कि मेरी सरकार इस बात की विस्तृत जांच कराकर सारे तथ्य सदन के सामने पेश करेगी। सदस्य चिल्लाए, इसकी जांच की क्या ज़रूरत है? सिर आपका है और हाथ भी आपके हैं। आपने ही हाथ को अपने सिर पर फेर के मंत्री महोदय को क्या आपत्ति है? मंत्री बोले, मैं सदस्यों से सहमत हूँ कि सिर मेरा है और हाथ भी मेरा है, मगर हमारे हाथ परंपराओं और नीतियों से बंधे हैं। मैं अपने सिर पर हाथ फेरने के लिए स्वतंत्र नहीं हूँ। सरकार की एक नियमित कार्यप्रणाली होती है। विरोधी सदस्यों के दबाव में आकर मैं उस प्रणाली को भंग नहीं कर सकता। मैं सदन में इस संबंध में एक वक्तव्य दूंगा। शाम को मंत्री महोदय में सदन में वक्तव्य दिया, अध्यक्ष महोदय, सदन में यह प्रश्न उठाया गया कि मेरा मुंडन हुआ या नहीं।
यदि हुआ है तो किसने किया है? ये प्रश्न बहुत जटिल है और इस पर सरकार जल्दबाजी में कोई निर्णय नहीं ले सकती। मैं नहीं कह सकता कि मेरा मुंडन हुआ है या नहीं। जब तक पूरी जांच ना हो जाए सरकार इस संबंध में कुछ नहीं कर सकती। हमारी सरकार तीन व्यक्तियों के लिए एक जांच समिति नियुक्त करती है जो इस बात की जांच करेगी। जांच समिति की रिपोर्ट मैं सदन में पेश करूंगा। सदस्यों ने कहा, यह मामला कुतुब मीनार का नहीं जो सदियों जांच के लिए खड़ी रहेगी। यह आपके बालों का मामला है जो बढ़ते और कटते रहते हैं। इसका निर्णय तुरंत होना चाहिए। मंत्री ने जवाब दिया, कुतुब मीनार से हमारे बालों की तुलना करके उनका अपमान करने का अधिकार सदस्यों को नहीं है। जहां तक मूल समस्या का संबंध है, सरकार जांच के पहले कुछ नहीं कह सकती। जांच समिति सालों जांच करती रही। इधर मंत्री के सिर पर बाल बढ़ते रहे। एक दिन मंत्री ने जांच समिति की रिपोर्ट सदन में पेश कर दी। जांच समिति का निर्णय था कि मंत्री का मुंडन हुआ ही नहीं। सत्ताधारी दल के सदस्यों ने इसका स्वागत हर्ष ध्वनि से किया। सदन के दूसरे भाग में शर्म शर्म की आवाज़ें उठती रहीं। ऐतराज उठे, यह एकदम झूठ है, मंत्री का मुंडन हुआ था। मंत्री मुस्कुराते हुए बोल उठे, यह आपका ख्याल हो सकता है, मगर प्रमाण तो चाहिए। आज भी अगर आप प्रमाण दे दें तो मैं आपकी बात मान लेता हूँ। ऐसा कहकर उन्होंने अपने घुंघराले बालों पर हाथ फेरा और सदन दूसरे मसले सुलझाने में व्यस्त हो गया।